सर्दी शुरू हो गई है और घर में साग आने लगे हैं तो कोई कितना साग खाएगा। तो पालक की मैं एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ कि अगर आप पालक का सब्ज़ी नहीं बनाते तो आप ये रेसिपी ट्राई करिए। बस दो से तीन चम्मच तेल में आपकी ये रेसिपी बनके एकदम से तैयार हो जाएगी। तो ये है सूजी, पालक और kachche aalu की एकदम टेस्टी सी चटपटी सी रेसिपी। तो बस चलिए हम रेसिपी को शुरू करते हैं और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैं ली हूँ एक बाउल, इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप सूजी। ये बारीक वाली सूजी है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको ऐसे मिलाते जाएंगे। अगर आपको बहुत जल्दी है तो आप थोड़ा सा गर्म पानी इसमें ऐड करें, या फिर आपके पास टाइम है तो आप रूम टेम्परेचर वाला पानी आप यूज़ कर सकते हैं। तो बस हम इसको ऐसे मिला के और इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सारे पानी को ऑब्जॉर्ब कर ले और सूजी अच्छे से फूल जाए। तो अब हम इसको रखेंगे साइड में। और यहाँ मैं ली हूँ एक कप बारीक कटा हुआ पालक और तीन kachche aalu. इसको मैं अच्छे से छील के धो के साफ़ पानी में ले ली हूँ। अब इन सबको साइड में रखेंगे और यहाँ लेंगे एक बाउल, इसमें मैं डाल दी हूँ पानी। अब एक कद्दूकस लेंगे, उससे हम आलू को ऐसे कद्दूकस करेंगे। इसको मोटा कद्दूकस नहीं करना है, इसको ऐसे पतला पतला कद्दूकस करना है। देखिए इसके कितने पतले पतले लच्छे गिर रहे हैं। तो देखिए यहाँ सारा आलू मेरा कद्दूकस हो गया। अब हम इस, इसको चार पांच पानी अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए। तो यहाँ सूजी को दस मिनट हो गया है। ये देखिए सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया, ये अच्छे से फूल चुका है। अब इसको हम ऐसे ही छोड़ेंगे और इसमें हम डालेंगे जो कद्दूकस किए थे आलू ना लच्छा वाला, उसको हम इसके अंदर ऐड करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पालक जो काट के रखे थे बारीक। आप इसमें मेथी, बथुआ, ये सब सारी क्या हरी सब्जियां आप इसमें ऐड कर सकते हैं, मतलब साग ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच बेसन। ये छोटा चम्मच है तो मैं चार चम्मच डाली हूँ, आप बड़े चम्मच से डालिए तो दो ही चम्मच डालिए क्योंकि नीचे सूजी भी है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटा हुआ अदरक। आपको लहसुन का टेस्ट अच्छा नहीं लगता तो आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च, थोड़ा तीखा रहता है तो और टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटा हुआ टमाटर। पालक के साथ अगर आपको टमाटर अच्छा नहीं लगता तो इसको भी आप स्किप कर सकते हैं। फिर इसके अंदर हम डाल देंगे धनिया पत्ता और ये डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा साबुत और डाल देंगे हम थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप लाल मिर्च को भी स्किप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हम इसके अंदर डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला आधा छोटा चम्मच सिर्फ टेस्ट के लिए डालना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, मतलब दो चम्मच के करीब पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि साग में भी पानी है, आलू में भी पानी है, तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब इसको हम चम्मच से मिक्स कर देंगे।
पानी इसमें बिल्कुल मत डालिएगा, नहीं तो ये बहुत गीला हो जाएगा। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ मैं गैस पे एक पैन को चढ़ा दी हूँ। आप चाहें तो तवा को चढ़ा सकते हैं या पैन चढ़ाइए। नॉन स्टिक चढ़ाएंगे तो सबसे बेटर है, क्योंकि उसमें तेल बहुत कम लगेगा। तो यहाँ मैं डाली हूँ एक से डेढ़ चम्मच तेल। ये मस्टर्ड ऑयल है, आप जो भी ऑयल खाते हो वो यूज कर सकते हैं। अब हम सारे पैन में तेल को अच्छे से फैला देंगे ताकि ये पूरा पूरे पैन में अच्छे से लग जाए। और साथ में देखिए पैन अच्छे से गर्म हो गया है, तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम चम्मच से इसको इसमें डाल के और अच्छे से देखिए इसके टिकिया का शेप देंगे। जैसे टिकिया होता है ना, वैसे इसका शेप दे देंगे। थोड़ा सा इसको हम दबाते जाएंगे। अगर आपके पास ऐसे बड़ा वाला चम्मच हो तो इससे डालिएगा, इससे बहुत आसानी से बन जाएगा। तो हम सारे को ऐसे डालते जाएंगे और उसी बड़े वाले चम्मच से हम इसको दबाते ऐसे फ्लैट बनाते जाएंगे। फ्लैट्स बनाने से क्या होगा ना कि थोड़ा सा अच्छे से सिक जाएगा, क्योंकि इसमें कच्चा आलू है तो कच्चा आलू सिकने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो बस हम इसको ढक देंगे और ढक के हम इसको अच्छे से पकाएंगे। तो ये देखिए नीचे से एकदम से थोड़ा सा कुरकुरा हो गया, अच्छे से पक गया। बस अब इसको पलटे से पलट लेंगे। देखिए ये कितनी आसानी से पलट जा रहा है। अब हम सारे टिकिया को ऐसे ही पलट लेंगे। ये बहुत टेस्टी होता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। पालक, मेथी, बथुआ जो भी आपके पास साग हो ना, आप उसी से इसको बना लीजिएगा। बस थोड़ी सी सूजी, थोड़ी सी पालक, kachche aalu दो तीन, उतने में ही पूरे परिवार के लिए एक चटपटा सा नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पलट लिए हैं सब। अब इसको हम ढक के फिर दूसरी साइड भी अच्छे से पकाएंगे। ढक ढकने से क्या होगा कि जो भाप बनेगा ना वो ऊपर से भी अच्छे से इसको सेकेगा। तो देखिए अच्छे से सिक गया है। अब इसको हम पलट के दिखाते हैं। यह बहुत स्लिप कर रहा है, सबके साथ होता होगा। देखिए ये दोनों साइड से अच्छे से सिक गया है। अब हम इसको क्या करेंगे, प्लेट में निकालेंगे। देखिए बहुत स्लिप कर रहा है ये तो। अब हम दूसरी बारी भी सेम इसी प्रोसेस में रख देंगे। तेल रखेंगे, टिकिया बना के डाल देंगे। ये देखिए इसको ढक के पकाएंगे, इसको पलट लेंगे। बस उलटते पलटते हुए ये भी बनके रेडी हो गया है। थोड़ा सा हम पैन को इधर उधर करेंगे ताकि तेल इधर से उधर चला जाए। बस ये भी रेडी हो गया। अब हम इसको भी निकाल लेंगे। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ मैं सर्व की हूँ हरी चटनी के साथ, धनिया पत्ती की हरी चटनी। आप चाहें तो लाल चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, या फिर हरे मिर्चा को आप अच्छे से फ्राई करके तेल में उस पर थोड़ा सा नमक डाल के आप उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ मैं तोड़ के दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखिए कितना बढ़िया बन के रेडी हुआ है। सारे लच्छे अच्छे से पक गए हैं। ऐसा नहीं होता है कि लच्छे पकते नहीं हैं, बहुत आराम से पक जाते हैं। तो आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।